अध्याय चार खनिज संसाधन और अध्योगी करण खनिज विज्ञान में हम प्राकृतिक रूप से पाये जाने वाले अजैविक ठोस रवेदार योगिक या तत्व को खनिज मानते हैं भुगोल में प्राया वे सभी चीजें जो प्राकृतिक हो और हमें खनन द्वारा प्राप्त हो उन्हें हम खनिज मानते हैं इनमें पत्थर, विशिष्ट प्रकार की मिट्टिया, रेत, कोईला, धातु, अयस्क, अन्य अयस्क, हीरा जैसे कीमती पत्थर, खनिज तेल और प्र खनिज कहते हैं, खनिज संपदा भुगर भी ये प्रक्रियाओं से निर्मित होती है, खनिज किसके हैं, किसी गाउं के नीचे गहराई में चूना पत्थर का भंडार पता चला, तो वह चूना पत्थर किसका होगा, जमीन के मालिक का, पूरे गाउंवालों का, पूरे राज खनिज का, या पूरे देश का, अलग-अलग देशों में इसके संबंध में अलग-अलग कानून है, ब्रिटेन, संयुक्त राज, अमेरिका, वह जमीन के मालिक का होगा, जर्मनी, वह किंद्र सरकार का होगा, भारत, इस संबंध में माना गया है कि जमीन की गहराई में जो खनिज मिले, वह पूरे देश का होगा, उसके उपएँग संबंधी नियम कानून राजी सरकार को बनाना होगा, खनिज नीती, भारत में खनिज संपदा के उपएँग से संबन्धित नीतियां, हमारे विकास और औद्योगिकरण की नीती के विकास के साथ साथ बदलती रह खनन नीती के निर्माण के तहत कुछ महत्तपूर्ण बिंदों पर विचार करना होता है। खनन विभाग तता उस देश या राजिका खनन विभाग सर्वेक्षन के माध्यम से जानकारी जुटाने का काम करते हैं। खननीज हमारे जीवन में बहुत महत्पूर्ण है। भारत में खान इवं खनीज विकास विनिमें एक्ट 1957 के अनुसार खनीजों को चार वर्गों में रखा गया है। पहला परमानु खनीज यूरेनियम थोरियम दूसरा उर्जा खनीज कोईला खनीज तेल वप्राकृतिक गयस। तीसरा धात्विक खनीज लौस, बॉकसाइट, क्रोमाइट, मैगनीज, तामबा, सोना, चांदी, इत्यादी। चोथा, गौड या आधात्विक खनीज भवन निर्मान कारे में आने वाले खनीज जैसे ग्रेनाइट, हीरा, संगमर्मर, चूना पत्थर, कंकर, बालू, इमार्ती पत्थर। खनीजों के गुड धर्म एवं संरचना के आधार पर खनीजों को दो वर्गों में बाटा जाता है, धात्विक खनीज और आधात्विक खनीज, धात्विक खनीज को भी दो उपवर्गों में बाटा जाता है, ऐसे खनीज जिसमें लौव अंश होता है, जैसे लौव एस्क मेगनीज, क्रोमाइट, पाइराइट, टंगस्टन, निकिल और कोबाल्ट दूसरा ऐसे खनीज जिसमें लोह अंश नहीं होता जैसे सोना, चांदी, तामबा, सीसा, बॉकसाइट, टिन, मेगनीशियम आधात्वे खनीज में धात्वे नहीं होती है जैसे चूना पत्थर, अब्रक, जिपसम, आधी खनीजों का वित्रण भारत के प्रमुख खनीज संसाधन है लोह एस्क, कोईला, क्रोमाइट, मेगनीज, टंगस्टन, बॉकसाइट, तामबा, सीसा, पेट्रोलियम, यूरेनियम, आधी लोह एस्क लोह एस्क से कच्चा लोहा तथा कई प्रकार के इसपात तयार किये जाते हैं यह कहने में अतिश्योक्ति नहीं होगी कि आधुनिक विकास का आधार लोहा है आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि आधुनिक जीवन, क्रिशी, और द्योगिक उतपादन, निर्माण और यातायात में लोहा और इसपात का कहा कहा और कितनी मात्रा में उप्योग होता है इसी कारण कच्चे लोहे का उतपादन अन्यधात्यों के उतपादन से भी अधिक होता है इसकी विशेश्टा होती है कि इसमें अन्यधात्यों को मिला कर इसकी मजबूती और कड़ेपन को घटाया बढ़ाया जा सकता है लो एसक शुद्ध रूप में नहीं पाया जाता चटानों में लोहे के अत्रिक्त अन्यखनीज भी मिलते हैं जैसे गंधक, फॉस्फोरस, अलूमिना, चूना, मैंगनीशियम, सिलिका, टिटेनियम, आदी इसे लो एसक कहते हैं, रासाइनिक प्रक्रिया के द्वारा लोहे को इन से अलग किया जाता है धातु की मात्रा के अनुसार लो एसक को चार प्रकार में बाटा जाता है हेमेटाइट इसमें 70 प्रतिशत लोहा होता है मैगनेटाइट 70.4 प्रतिशत लाइमोनाइट 69.6 प्रतिशत तथा सीडे राइट 48.2 प्रतिशत भारत में अधिकांज भंडार हेमेटाइट और मेगनेटाइट का है। भारत में लव अयस्क का अनुमानित भंडार 1 अप्रेल 2010 में 1788 करोड टन था। हेमेटाइट अयस्क प्रमुकता प्रायाद विप्य पठार में पाया जाता है। तथा देश में लोहा वैस्पात कारखानों की इस्थिती निर्धारन पर इनका निर्णायक प्रभाव पड़ा है। देश में लोह एस्क उत्पादन में 36 गड़ तिसरे स्थान पर है। राज का उच्च कोटी का लोह एस्क भंडार बैला डीला को माना जाता है। दंतेवाड़, दुर्ग, कांकेर तथा राजनान गाव में लोह एस्क संचित है। मैगनीज, मैगनीज का प्रमुक उप्योग लोह इस्पाद उद्योग में किया जाता है। जहां उसे लोहे के साथ मिलाकर इस्पाद तयार किया जाता है। इस्पाद में 12 से 14 प्रतिशत मैगनीज होता है। लगबख सारे मैगनीज का उपयोग लोहा इसपात उद्योग में ही किया जाता है। मैगनीज इसपात अधिक मजबूत, कठोर और घर्षन सहने की छमता वाला होता है। मैगनीज इसपात का उपयोग क्रशर जैसी मशीन बनाने में होता है। क्रशर से चट्टान पीस कर अलग-अलग आकार में गिट्टी बनाया जाता है। इसके अलावा मैगनीज का प्रमुखुपयोग कांच तथा मिट्टी के बर्तन, प्लास्टिक, फर्श के टाइल्स, ग्लास, वार्निश तथा शुष्क बैटरी सेल बनाने में किया जाता है। भारत में मैगनीज अयस्क का कुल अनुमानित भंडार एक अप्रेल 2010 में 43 करोड टन है। सरवाधिक मैगनीज भंडार ओडिशा, करनाटक और मध्य प्रदेश में है। 36 गड के बिलासपूर जिले में 516.66 मिलियन टन उच्च कोटी के मैगनीज अयस्क के भंडार है। इसके अलावा मुलमुला, सेमरा, कोलिहा टोला में मैगनीज अयस्क के जमाव है।